हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? मेरे पास ना काफ़ी टाइम से एक स्पेसिफिक एज ग्रुप के स्टूडेंट्स के ईमेल्स आ रहे हैं and that age group is 25 to 30 years. 25 से 30 साल के बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो मल्टीपल टाइम्स, एक बार नहीं, ऑफ कोर्स भाई इतनी एज हो गई है तो मल्टीपल टाइम्स तैयारी करी होगी, एक बार नहीं मल्टीपल टाइम्स वो तैयारी कर चुके हैं। किसी ना किसी कारण से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, उनका रह जाता है, जॉब में भी कुछ नहीं बात खास बन रही। कुछ तो ऐसे हैं जिन्होंने आज तक सिंगल पेनी भी अर्न नहीं करी है, मतलब कुछ नहीं कमाया। एज इज 28, 29, इस तरह के भी हैं लोग। तो कई की बारी मेरे को मतलब ईमेल्स पढ़ के उनसे इंटरेक्ट करके काफ़ी शॉकिंग लगता है, बट ये हार्ड कोर रियलिटी है भाई, है ना। बहुत बहुत लोग ऐसे हैं जिनका एज ग्रुप थोड़ा सा you can say higher level पे है, ज़्यादा तो नहीं कहूँगा बट थोड़ा सा हायर लेवल पे है, और वो कुछ कर नहीं पा रहे लाइफ में। एंड सिंपल भाषा में बात करो तो थके हारे हुए हैं। उनको लगता है कि अब क्या ही करे लाइफ में, सो कॉल्ड कोई एक कोई स्पार्क नहीं है, है ना, मतलब कुछ एम नहीं दिख रहा लाइफ में कि अब हमारे को क्या करना चाहिए, मतलब दे आर टोटली कंफ्यूज्ड, है ना। कभी-कभी तो बहुत जोश आता है, काम करने का मन करता है, फिर एकदम ढीले होके बैठ जाते हैं, कुछ नहीं हो रहा लाइफ में। What should exactly they should do, मतलब क्या करना चाहिए उनको, उस बारे में मैं आज बात करूँगा आपसे। देखो, मैं बिल्कुल सिंपल भाषा में बात करता हूँ। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कि फाइनेंशियली बहुत वीक है, है ना, मतलब हम उनको कह सकते हैं कि लोअर के भी लोअर मिडिल क्लास हैं, या रादर मिडिल क्लास का टैग ही मत लगाओ उन पे, बहुत ज्यादा मतलब फाइनेंशियल वीक है। सिंपल भाषा में बात करूँ तो काम नहीं करेंगे तो भैया घर में दाल रोटी नहीं आएगी, ठीक है। लोन लेकर के पढ़ाई कर रखी है तो घर की हालत बहुत खराब है, इधर उधर की ओर कर्जे हैं सिर पे एंड सो ऑन, जो भी है, but the thing is financially बहुत खराब है। तो वो लोग तो बेटा मेहनत करेंगे, ठीक है, पूरा जोर लगाएँगे, क्योंकि उनके पास सो कॉल्ड एक पर्पस है। ध्यान से समझो, उनके पास एक पर्पस है कि ये जिंदगी बहुत खराब है, इससे मेरे को जल्दी से जल्दी बाहर निकलना है, बाय हुक और बाय क्रुक। और सभी की उम्मीदें हैं, मुझ पे ही उम्मीदें हैं, मुझे ही कुछ ना कुछ करना है, तो they are doing very hard work. और वो ऑफ कोर्स आगे भी बढ़ जाते हैं लाइफ में, बहुत कुछ कर भी जाते हैं, क्योंकि उनके पास एक पर्पस है, है ना। भाई लाइफस्टाइल बहुत खराब है, लाइफस्टाइल तो वर्ड ही मत यूज करो, मतलब कुछ नहीं है घर में, क्या करें, तो मरता क्या ना करता वाली सिचुएशन है। बाय हुक और by crook they will do something, they will do of course, है ना। उसमें से कुछ होंगे जो स्टूडेंट्स होंगे जो फ्रीलांसिंग करेंगे, है ना, मतलब, अ, कुछ, अ, स-, अ, कुछ भी एक्स वाई जेड काम करेंगे, अर्न करेंगे, पैसा कमाएँगे, अपना खर्चा भी चलाएँगे, थोड़ा बहुत घर के लिए भी काम करेंगे, दिन रात मेहनत करेंगे एंड ऑफ कोर्स मतलब वो काफी ऊपर तक जाएँगे।
बट और और अगर आप उनमें से हैं एंड स्टिल आप काम नहीं कर रहे हैं, देन नो कमेंट्स। मैं आप लोगों को मोटिवेट नहीं कर सकता। मैं क्या, दुनिया का कोई भी आदमी आपको कुछ नहीं सिखा सकता जी। अगर आपको अपनी घर की हालत देखने के बाद भी काम करने का मन नहीं करता या आप कुछ नहीं कर रहे हैं, देन रियली मतलब मेरे हाथ खड़े हैं भैया आप लोगों के लिए। बट जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक ठाक है, जिनको लगता है कि कुछ नहीं करेंगे तो घर में दाल रोटी तो चलेगी जी, है ना, और घर अपना है, बेसिक नेसेसिटीज पूरी हैं, रोटी कपड़ा मकान, तीन बेसिक नेसेसिटीज हैं वो पूरी हैं, तो ऐसे लोगों में दी जो ऐसे लोग होते हैं वो काफी वल्नरेबल होते हैं इस सिचुएशन में आने के लिए कि अब क्या करें, लाइफ में कुछ स्पार्क नहीं है भाई, क्या किया जाए ना। अभी पता है भाई ठीक है काम नहीं भी करेंगे थोड़ा बहुत तो कुछ है ही, तो we can do something in life, मतलब चल जाएगा, गुजारा चल जाएगा। या आ, थोड़ा और देखें तो ऐसे भी हैं स्टूडेंट्स जो मतलब जिनके माँ बाप ने पैसा काफ़ी इकट्ठा किया हुआ है, उनको जरूरत भी नहीं है काम करने की। अब ध्यान से सुनना मैं क्या बोलूँगा, जो स्पार्क मिसिंग है ना, वो स्पार्क दिखाता हूँ मैं अब तुम्हारे को। मैं आपको अपने एग्जाम्पल से बताता हूँ। मैंने आई थिंक 2019 में मैंने आपको कई बार बताया है, एक वेल पेइंग जॉब छोड़ी थी, शादी हो गई थी, बच्चा हो गया था, उसके बाद मैंने जॉब छोड़ी। कई रिलेटिव्स ने बहुत उल्टा सीधा कहा, लेकिन एक बहुत क्लोज रिलेटिव ने तो हद पार कर दी थी। उसने कहा था नौकरी तो छोड़ दी है, खाली बैठे है ना, ऐसा कर एक ऊपर घर के पोर्शन बनवा ले या मतलब एक ऊपर और घर बना ले और किराए पे चढ़ा दियो, दस बारह हजार किराया आ जाएगा, तेरा घर का खर्चा तो चल ही जाएगा। ऐसा था कि मतलब कोई भी भाई हर इंसान को मतलब यू कैन से कि आज़ादी है बोलने की, है ना, डेमोक्रेसी है <laughs> तो बहुत फायदा उठाते हैं लोग। तो मतलब बहुत उल्टे सीधे कमेंट्स बहुत कुछ सुनने को मुझे मिला था। मतलब उनकी तरीके से तो मैं खाली हूँ भाई, नौकरी छोड़ दी तो बंदा खाली ही बैठा है घर में, तो भाई घर ही बना ले और किराए पे चढ़ा दी और उससे थोड़ा बहुत आ जाएगा पैसा। तो समझ रहे हो? तो अगर मैं यही काम <laughs> मतलब ऑफ कोर्स बिल्कुल वर्स्ट केस की बात करूँ, अगर मैं यही काम करता, ऊपर घर बनाता, एक साल लगाता, उसके बाद उसी किराए से अपना जो भी खर्चा पानी चलाता दस बारह हजार से, तो मेरी लाइफ कैसी होती, इमेजिन कर पाओगे? कहीं पे भी मैं लाइफ आता जाता, कहीं किसी शादी में गया, किसी फंक्शन में गया, कहीं रिश्तेदारों की गैदरिंग में गया, क्या कहेंगे लोग, आपस में बातचीत क्या करेंगे, अभी बाप दादे का थोड़ा बहुत पैसा कमाया हुआ था उसी पे ही बस गुजारा कर रहा है और तो क्या ही करेगा जिंदगी में।
ये शब्द बेसिक सुनने को मिलते। एंड I am sure अगर आप लोग काम नहीं करोगे ना तो यही शब्द आगे आने वाले सालों में तुम्हारे को सुनने को मिलेंगे लोगों से कि बाप दादे की थोड़े बहुत कमाए हुए पैसे हैं, उसी पे ही जी रहे हैं। कुछ कहेंगे कि इसको कमाने की जरूरत भी क्या है, बाप दादा बहुत छोड़ के गया इसके। समझ रहे हो ना? तो एक बेसिक सी बात हमेशा दिमाग में फिट करके रखना और गांठ बांध लेना, अगर तुम अपने पेरेंट्स के या सो कॉल्ड जो भी है बाप दादा की कमाई पे जियोगे ना, सारी उम्र, एक दिन की बात नहीं कर रहा, सारी उम्र मर मर के जियोगे, मर मर के। कहीं आना जाने में हमेशा परेशान रहोगे, यार लोग तो कुछ ना कुछ तो कोई ना कोई तो कुछ ना कुछ तो बकवास करेगा ही, क्या करेंगे जाके, छोड़ो नहीं जाते। कहीं आना जाना होगा, हर जगह तुम जाना अवॉइड करोगे, लोगों के फोन तक उठाना तुम अवॉइड करोगे क्योंकि कोई ना कोई कुछ ना कुछ बोल देगा ना, और ultimately you will fall in a depression. फिर गोलियां और वो सब सब मतलब उल्टा सीधा काम होगा लाइफ में। तो सिंपल भाषा में बात करो, एक होलो स्पेस लाइफ टाइम रहेगा तुम्हारे अंदर। अभी तो कुछ जिंदगी में नहीं किया तुमने, अभी तो कुछ थोड़े बहुत ही साल बीते हैं ना ऐसे, सो कॉल्ड होलो लाइफ जी है आपने, थोड़ी बहुत जी है, सारी उम्र ऐसे निकल जाएगी। इस बात को जितनी जल्दी समझ लोगे ना, उतने फायदे में रहोगे। आज की डेट में रिस्पेक्ट सिर्फ उस आदमी की होती है जिसकी थोड़ी बहुत भी अपनी आइडेंटिटी होती है। फर्ज करो भाई नौकरी करता है जी बंदा, किसी सॉफ्टवेयर कंपनी में लगा हुआ है या किसी छोटे मोटे स्कूल में भी लगा हुआ है, पढ़ाता है, कमाता है, घर चलाता है। ये चीज सबसे बेसिक और सबसे जरूरी है। तब तुम सिर उठा के जी सकते हो और फैमिली में या जो भी मतलब कहीं पे भी आप आओ जाओगे, एटलीस्ट आपकी एग्जिस्टेंस रहेगी। अदरवाइज बाप दादा के पैसों पे जी रहे हैं, जो थोड़ा बहुत वो दे के गए हैं उसी में कर रहा है। समझ रहे हो ना? बेशक से आप करोड़पति हो, बेशक से आप अरबपति हो, इट हार्डली मैटर्स। बेशक से आपके घर बहुत बड़े हैं, घर में स्विमिंग पूल है, बहुत कुछ है घर में, कमाने की कोई जरूरत नहीं है, but at the end of the day आपकी नजरें झुकी हुई रहेंगी लोगों के आगे, क्योंकि आपने जिंदगी में कुछ नहीं किया।
इस बात को जितनी जल्दी समझ लोगे और अपने दिमाग में बिठा लोगे कि मेरी जो लड़ाई है वो खुद से है और अपनी एग्जिस्टेंस की है, मैं किसी के पैसों पे नहीं जीना चाहता, it's as simple as that. मेरी अपनी एक एग्जिस्टेंस होनी चाहिए। जब ये बात तुम्हारे दिमाग में घुस जाएगी ना, तब तुम्हारे को कोई मोटिवेशन की जरूरत नहीं है, किसी के ऊपर डिपेंडेंट होने की जरूरत नहीं है। अपने आप से तुम मेहनत करोगे, जोर लगाओगे, चाहे कुछ भी करोगे लाइफ में, बट कुछ ना कुछ अच्छा कर लोगे। It's as simple as that. तो ये लेक्चर या जो भी मैं आपसे बातें कर रहा हूं, अगर इसको भी तुम हवा में उड़ा दोगे ना, तो तुम्हारी जिंदगी भी एक हवा की तरह है, धुएं की तरह खत्म हो जाएगी और कब आए कब गए किसी को कोई नहीं रह जाएगा, कुछ भी मतलब you can say कि, अ, कोई मायने नहीं रह जाएंगे इस चीज के। तो आप मेरे एग्जाम्पल से I think समझ गए होगे, है ना। उस टाइम पे मेरे लिए बड़ा आसान काम था, नौकरी छोड़ के बैठा है घर में, खाली है, चल भाई घर बना और <laughs> दस बारह हजार किराए पे अपनी जिंदगी चला। समझ रहे हो ना। लोग तो ऐसे ही सोचते हैं जी, उनको क्या पता मैं क्या करता हूँ, मैंने मेरी क्या एडुके-, एजुकेशन है, मैंने कितनी पढ़ाई करी है लाइफ में, मैंने क्या कुछ उखाड़ा है, किसी को क्या पता। लोग तो आके बोल जाएंगे, समझ रहे हो ना। तो वो एक मेरे को याद आ रहा है, एक वेब सीरीज देखी थी मैंने, तो मतलब, अ, मेरे को नाम नहीं याद आ रहा शायद क्या वेब सीरीज थी। तो वो कहते हैं कि इंस्पेक्टर साहब, इंस्पेक्टर साहब, कहते हैं इंस्पेक्टर नहीं, I am DCP. तो कहते हैं जो भी है, है तो पुलिस में ना, बस, समझ रहे हो ना। तो मतलब लोगों को कुछ नहीं फर्क पड़ता, लोगों को सिर्फ ये दिखता है कि हाँ जी भाई कुछ काम धंधा करता है कि नहीं करता, बस इससे ऊपर उनको और कुछ नहीं पता होता। तो अगर तुम कुछ कर रहे हो, मतलब उनको दिख रहा है, तब तो जी आपके लिए उनके मन में या लोग सबके दिमाग में एक बेसिक सी रिस्पेक्ट रहेगी, अदरवाइज वो नहीं रहेगी। सिंपल है। तो अब मैंने को पता था मैं नौकरी क्यों छोड़ रहा हूं, मैं इतना तो बेवकूफ नहीं होगा, शादी होगी, बच्चा होगा, उसके बाद नौकरी छोड़ के बैठ गया घर में, क्या बेवकूफ आदमी हूं क्या मैं? ऐसा तो नहीं होगा ना। लेकिन लोग थोड़ी सोचेंगे, लोग तो ये कहेंगे हाँ भाई खाली बैठा है। लेकिन बैकग्राउंड में मैं कितनी मेहनत कर रहा था, और कुछ साल बीते जब मेरी कुछ एग्जिस्टेंस नजर आई, आज वही लोग मेरे से नजरें भी नहीं मिला पाते ढंग से, जिन्होंने मेरे को ये कमेंट किए थे कि हाँ घर बना ले, ये कर ले, वो कर ले, आज वो मेरे से नजरें भी नहीं मिला सकते। समझ रहे हो ना। तो अपनी एग्जिस्टेंस बेटा आपके हाथ में है, आप कितनी जल्दी इस बात को समझोगे और कितनी जल्दी इसको इंप्लीमेंट करोगे, it's all up to you. ठीक है, तो मैं इसको इतना ज्यादा लंबा नहीं खींचना चाहता वीडियो को, और I think जो चीज मैं आपको समझाना चाह रहा हूं वो आपको समझ में आ चुकी होगी।
और अब नाउ बाय हुक और बाय क्रुक आप अपनी एग्जिस्टेंस के लिए, अपनी आइडेंटिटी के लिए फाइट करोगे, जोर लगाओगे और अपना कंपटीशन खुद से करोगे, तब आप आई थिंक कुछ बनोगे लाइफ में। वीडियो अच्छा लगा प्लीज लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना। और जो ये वीडियो मेरा फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मैं बता देता हूँ मेरे YouTube पे भी courses चलते हैं और पेड courses भी चलते हैं। YouTube पे मैं पूरा डिटेल में पढ़ाता हूँ, काफ़ी लंबी चौड़ी प्लेलिस्ट होती हैं, जैसे discrete mathematics अराउंड 200 आवर्स की है, 160 आवर्स या 150 आवर्स के अराउंड toc की प्लेलिस्ट है। तो इतना स्टूडेंट्स के लिए पॉसिबल नहीं हो पाता, इसीलिए मैंने पेड courses लॉन्च किए हैं और वो भी सिर्फ स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट पे ही लॉन्च किए हैं। और अगर आप वो देखना चाहते हैं तो आपको ऐप का और वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप अकाउंट बना सकते हैं ऐप पे और मेरी गारंटी आपको कभी कॉल नहीं आएगा, आपका डेटा एकदम प्राइवेट रहेगा, है ना। आपको कभी परेशानी नहीं होगी कि हाँ जी कोर्स का परचेस करोगे, कोर्स का परचेस करोगे, ऐसे कभी कॉल नहीं आएगा, ठीक है। क्योंकि मैं अकेला आदमी हूँ, मेरे पास कोई सेल्स टीम नहीं है जो लोगों को कॉल कर करके परेशान करेगी एंड सो ऑन, ऐसा कभी नहीं होगा, ठीक है। बिल्कुल टेंशन फ्री होकर के अकाउंट बनाओ, देखो फ्री लेक्चर्स कुछ कुछ अवेलेबल है, आप वहाँ से जज कर सकते हैं किस तरीके से मैंने पढ़ा रखा है। वैसे YouTube मोर देन सफिशिएंट है, आप वहाँ से देख करके भी जज कर सकते हैं कि मैं किस तरीके से पढ़ाता हूँ। अगर आपका इंटरेस्ट बन रहा है, सब कुछ लग रहा है आपको, कंटेंट एकदम सेम है, द ओनली थिंग इज मैंने उसको बहुत टू द पॉइंट कर दिया है, ठीक है। YouTube पे बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ें हैं, बट उसको मैंने काफ़ी हद तक कट शॉर्ट करके टू द पॉइंट करके मैंने courses बना रखे हैं। discrete mathematics सिर्फ 90 आवर्स में मैंने कंप्लीट किया पेड में, toc मैंने अराउंड 80 आवर्स में कंप्लीट किया पेड में, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ, discrete mathematics, toc और डिजिटल, ये तीन सब्जेक्ट्स कंप्लीटेड हैं। सीएन computer नेटवर्क सभी चल रहा है, इन इनके कॉम्बोज भी अवेलेबल रहते हैं। जैसे आप discrete mathematics toc का कॉम्बो ले सकते हो, discrete mathematics toc सीएन का कॉम्बो ले सकते हो, discrete mathematics toc और डिजिटल और सीएन चारों का इकट्ठा भी कॉम्बो ले सकते हो एंड सो ऑन। हर तरीके का कॉम्बो अवेलेबल है, आप वो देख सकते हैं। ट्रिपल फाइव का वन ईयर का कोर्स है, ट्रिपल सेवन के लिए टू ईयर्स के लिए और ट्रिपल नाइन के लिए थ्री ईयर्स का पर कोर्स ये फीस है, ठीक है। कॉम्बो में थोड़ा बहुत डिस्काउंट हो जाता है, आप वो देख सकते हैं। वेबसाइट पे जाइए, ऐप पे जाइए, वहाँ पे courses का लिंक होगा, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और ऑफ कोर्स सबसे बड़ा फायदा ये है, YouTube पे डिस्ट्रैक्शंस बहुत होती हैं, मेरे पेड courses में डिस्ट्रैक्शन बिल्कुल नहीं होती है, एकदम टॉप नॉच क्वालिटी का कंटेंट है, वॉइस क्लैरिटी एकदम फर्स्ट क्लास है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, है ना। और स्मार्ट बोर्ड पे मैं टीच कर रहा हूँ, अलग अलग कलर्स लेकर के पढ़ाता हूँ, तो एकदम प्रॉपर ऑफलाइन वाली फीलिंग आएगी आपको। एक बार आप लेक्चर्स देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा, ठीक है बेटा। Thank you so much, bye bye. अच्छा, और एक बात चलते चलते और बता देता हूँ, जो स्टूडेंट्स अफोर्ड नहीं कर सकते, जिनको लगता है कि मैं ट्रिपल फाइव भी अफोर्ड नहीं कर सकता, वैसे तो ट्रिपल फाइव में एक सिंपल पिज्जा भी नहीं आता, ढंग का पिज्जा खाने जाओगे वो भी काफ़ी महंगा पड़ता है, और लेकिन मैं ट्रिपल फाइव में एक साल की वैलिडिटी के साथ, मतलब GATE 2025 की वैलिडिटी के साथ एक एक courses आपको दे रहा हूँ, है ना। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है अफोर्ड नहीं कर सकते, आप मुझे ईमेल कीजिए, मैं जो नीडी स्टूडेंट्स होते हैं उनको फ्री में भी दे देता हूँ, और जो स्टूडेंट्स को कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होते हैं, कुछ दिक्कत होती है, मैं उनके लिए डिस्काउंट भी कर देता हूँ। मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरे को कोई धंधा नहीं बनाना, एजुकेशन इज अ सर्विस, है ना, एक सेवा है ये, और वो सेवा भावना से ही मैं काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप मुझको ईमेल कर सकते हैं, मैं आपको डिस्काउंट या आपको जो जैसे भी है आप मेरे से बात कर सकते हैं, ठीक है, ईमेल के थ्रू।
अच्छा, और एक बात और बता देता हूँ, मेरे कंटेंट जो होता है वो रिकॉर्डेड होता है, लाइव नहीं होता, ठीक है। रिकॉर्डेड का फायदा ये है कि जब मेरी, मैं अपनी सहूलियत के हिसाब से रिकॉर्ड कर सकता हूँ और आप अपनी सहूलियत के हिसाब से देख सकते हो, तो दिक्कत नहीं आएगी बिल्कुल भी। और, और ऑफकोर्स बिल्कुल प्रॉपर मतलब ऑफलाइन वाली फीलिंग आएगी, आप देखोगे तो पता लग जाएगा। अच्छा, डाउट की प्रॉब्लम कई स्टूडेंट्स को रहती है कि डाउट कैसे सॉल्व होंगे एंड सो ऑन, तो वो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। टेलीग्राम चैनल है हमारा, पेड courses के लिए अलग से है, उसमें आप एनरोल कर सकते हो और उसमें मैं पर्सनली खुद रिप्लाई करता हूँ स्टूडेंट्स के डाउट्स को, ठीक है ना। रात को मैं पूरा टेलीग्राम देख करके सोता हूँ, जो भी स्टूडेंट्स ने मुझे टैग किया होता है डाउट्स में, मैं उनका आंसर कर देता हूँ। मैं हमेशा रिक्वेस्ट करता हूँ स्टूडेंट्स को कि पहले आप डाउट पूछिए, बाकी जो स्टूडेंट्स हैं ग्रुप में वो आंसर कर देंगे। नहीं सेटिस्फाइड हुए या कुछ दिक्कत आई आपको तो आप मुझे टैग कर सकते हैं, रात को सोने से पहले आपको रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है। Okay, thank you so much, bye bye.